नमस्कार आज का दिन बुद्वार है वेटमिस्टे तो देखते हैं क्या guidance है आज हमारे लिए तो आज अपने अंदर की happiness को समझने का दिन है और उसको share करने का दिन है तो हम शुआत करते हैं Aries के साथ Aries के लिए advice यह है कि healing आपकी अंदर से हो रही है तो जो भी आपकी fears है उनको आज face करने का दिन है अपने fears को लिखिए फिर यह लिखिए कि मुझे वो fear क्या है और फिर आप solution ले पाएंगे तो it's like saying कि shake your hands with your fears मतलब अपने fears के साथ हाथ मिलाइए और फिर action दीचे next is Taurus Taurus के लिए advice यह है कि आप कुछ चीज़े रिलीज कर रहे हैं लेकिन कुछ चीज़े आप नहीं कर पा रहे हैं तो आज चीज़े नहीं कर पा रहे हैं आप रिलीज उस पे awareness लाने की जरूरत है क्योंकि उसकी वज़े से आपकी energy block हो रही है और दूसरा आप exercise पे ध्यान दे रहे हैं जरूर दीजिए आपको अच्छा लएगा आप और भी नई चीज़े चीज़े पर पाएंगे next is Gemini Gemini के लिए advice यह कि आपको अच्छा लग रहा है आप lead कर रहे हैं आप encouraging है लोगों के लिए as a leader आप अपने team को प्रोसान दे पा रहे हैं तो उसके लिए आप अ joy से या कोई चीजों से आपसे कोई advantage ले रहा हो the opposite person is trying to act smart with you or maybe आपसे कोई ऐसी चीज़े करवा रहे हैं जो आपको समझ में ही नहीं आ रहे हैं तो आज उस पे भी ध्यान देने का जरूरत है next is Leo Leo के लिए advice यह है कि अगर आप अंदर से अपनी relationship को uplift करेंगे तो आप देखे लोग आपको genuinely बहुत love करते हैं आपको और भी सफलता मिलेगी next is Virgo Virgo के लिए advice यह कि आज अपने emotions के ओपर काम करने का जरूरत है thoughts के ओपर काम करने के जरूरत है और लोगों के बारे में जानने का जरूरत है कि क्या facts क्या है कोई ऐसा तो नहीं को आपको mislead कर आ है तो जो भी किसी ने कुछ बोला है उसको factory पहले उसको जाके देखिए कि यह सही भी है या नहीं है next is Libra Libra के लिए advice यह है कि आप लीड करें आप जितना लीड करेंगे आपको अच्छा लेएगा आप देखेंगे कि आपने पूरा यह जो साल बीता है जब जब आपने लीड किया है कि आपको सपलता में तो आज भी लीड करने का दिन है next is Scorpio Scorpio के लिए advice यह है कि जब हम अपने आपको रोक लेते हैं तो हम आगे नहीं बढ़ बाते हैं तो negative कहां से आ रहा है negative beliefs कौन से हैं जो पुराने हैं उन पर आज काम करने का दिन है और किसी ऐसे भजशन से बात करने का दिन है जो आपको ग्रोथ की तरफ ध्यान दे next is Sagittarius Sagittarius के लिए आज advice है अपने हार्ट चक्रा पर काम करें problems के अंधर ही opportunities होती है तो जो problem है पहले उसको देखिए क्या problem है और उसका क्या action हो सकता है उन चीज़ों को लिखिए या brainstorm करिए लोगों से मिलिए solution निकलाएगा next is Capricorn Capricorn के लिए advice यह है कि आज आज आप नए तरह से एक पुरानी चीज को सोचने की कोशिश करें और आप देखें कि उसके answers मिलेंगे blue color बहुत अच्छा है blue light blue color को अगर आप देखेंगे sky को थोड़े देखेंगे अगर आप ऐसी जगापे रहते हैं आपको blue sky अगर देखे तो जरूर देखे अच्छा लएगा so blue is your color today it will give you answers next is Aquarius Aquarius के लिए द्वाइज यह है कि green color बहुत अच्छा है आज आपके लिए पुरानी बातों को छोड़िए वरी को हटाईए सफलता को अपनाईए सफलता ये भी होती है कि हम सुबह उठे हैं हम स्वस्थ हैं हम अच्छा है तो यह हमारे लिए सफलता ही है तो अब नए रास्ते बनाईए next is spices के लिए ड्वाइज यह है कि जब आप डिटाच होके situation को देखते हैं तो आप उस situation पे ज़्यादा काम कर पाते हैं और अपनी emotional reasoning को हटा के यह क्या ज़रूरी है उससे decision ले पाते हैं तो आज पीस पे काम करिए और पीस से ही समझ के answer दीजी तो मैं आशा करती हूँ आप सब का दिल बहुत अच्छा रहेगा Have a great day Namaskar